नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी Digital Seva Gujarat चैनल में। आज के इस वीडियो में हम मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर सांस्कृतिक मंत्रालय का मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट का काम जो CSC को दिया है, उसमें VLE को गांव में जाके गांव का कल्चर सर्वे करना है। उसके लिए VLE को कौन से गांव का सर्वे करना है वो पहले सिलेक्ट करना होगा, वो हम वीडियो में कवर करेंगे। तो हम ब्राउजर में culture map dot in website को ओपन कर लेंगे। वेबसाइट ओपन होने के बाद हमें राइट साइड में जो लॉगिन का बटन है उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमें डैशबोर्ड में यूजर और पासवर्ड मांगा जाएगा, तो वो यूजर और पासवर्ड बनाने के लिए हमें पहले digitalsevaporal में लॉगिन करना पड़ेगा। यूजर पासवर्ड बनाना इसलिए जरूरी है कि जब हम मोबाइल एप्लीकेशन से सर्वे के लिए लॉगिन करेंगे वहां इस पासवर्ड की जरूरत होगी। तो हम digitalsevaporal में लॉगिन कर लेंगे। लॉग इन करने के बाद आपको अपना नेम ऑटोमेटिक लिखा हुआ दिखाई देगा और साइड का बॉक्स में आपको आपका मोबाइल नंबर दर्ज करना है। अब नीचे आपको यूजर नेम यानी कि CSC ID दिखाई देगा और उसके साइड में आपका ईमेल भी लिखा हुआ होगा। अब नीचे के ऑप्शन में आपको मोबाइल एप्लीकेशन का लॉगिन पासवर्ड बनाना है और साइड में वेरीफाई पासवर्ड में भी वही पासवर्ड लिख देना है। अब नीचे के बॉक्स में हमारा स्टेट ऑटोमेटिक सिलेक्ट हुआ होगा, तो हमें अब अपना जिला सिलेक्ट करना है। जिले के ऑप्शन के साइड में ब्लॉक यानी कि तहसील सिलेक्ट करना है। इस ऑप्शन में हमें खास ये ध्यान रखना है कि हमारा तहसील कौन सा है। अगर आप गलत तहसील सिलेक्ट कर लेते हो तो आपके लॉगिन में उसी तहसील के गांव दिखाई देंगे और आप अपने तहसील के गांव को वहां नहीं देख पाओगे। तो ये ध्यान हमें रखना है और तहसील सिलेक्ट करके रजिस्टर के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपको डैशबोर्ड में कितने गांव एलोकेट किए हैं, कितने का काम शुरू किया है, किन गांव का सर्वे हो गया है और कितने गांव के सर्वे का अप्रूवल मिल गया है, वो सब देख सकते हैं। अब हम सर्वे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो वहां पर हमने कब सर्वे का काम शुरू किया, कब इसमें डिटेल दर्ज की एवं सभी गांव की डिटेल वहां पर देख सकते हैं कि उस गांव की सर्वे की स्थिति क्या है। अब हम सर्वे के लिए गांव सिलेक्ट करने के लिए लोकेशन पर क्लिक करेंगे और नीचे दिखाई दे रहे विलेज के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम विलेज के बटन पर क्लिक करते हैं आपको सारे तहसील की डिटेल दिख जाएगी, उसमें कौन सा गांव किसने सिलेक्ट किया है, कौन सा गांव बाकी है और आपका तहसील एवं ग्राम पंचायत एवं ग्राम पंचायत के अंदर आने वाले विलेज का लिस्ट भी देख सकते हैं। अब हम सर्वे के विलेज सिलेक्ट करने के लिए ऊपर सर्च के बटन पर क्लिक करें तो सबसे पहले हम राज्य सिलेक्ट करेंगे, तो राज्य को सर्च करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर साइड में जिला सिलेक्ट करना है जिसमें सिर्फ हमारा जिला दिखाई देगा और साइड में हमें ब्लॉक सिलेक्ट करना है जो हमने पहले सिलेक्ट किया हुआ था। अब हमें गांव की पंचायत सिलेक्ट करनी है जिसमें हमें हमारे तहसील की सारी ग्राम पंचायत का लिस्ट मिलेगा। उसमें से हमें जिस गांव का सर्वे करना है उसे सिलेक्ट करें और सर्च के बटन पर क्लिक करें। तो आप नीचे देख सकते हैं हमने जो गांव सर्च किया था वो आ चुका है। आप देख सकते हैं ये गांव दूसरे वी एल ई ने सिलेक्ट कर लिया है। तो हमें दूसरा गांव सिलेक्ट करना होगा। तो हम फिर से पंचायत के ऑप्शन में जाएंगे और दूसरा गांव सिलेक्ट करेंगे और सर्च पर क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हो यह गांव किसी ने सिलेक्ट नहीं किया हुआ है। तो हम सर्वे का गांव सिलेक्ट करने के लिए एक्शन बटन पर क्लिक कर देंगे। अब आपके सामने एक मैसेज दिखेगा, उसमें लिखा हुआ है कि क्या आप इस गांव को सर्वेक्षण के लिए असाइन करना चाहते हैं। अगर हमें उस गांव का सर्वे करना है तो हम कंफर्म बटन पर क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं आपको ये गांव असाइन हो चुका है और आपका नाम देखने को मिल रहा है। तो आप सर्वे करने के लिए रेडी है। तो दोस्तों आप डैशबोर्ड में देख सकते हैं मैंने अपने दो गांव सिलेक्ट किए थे तो वो यहाँ पर दिख रहे हैं और हमने काम स्टार्ट नहीं किया, इसलिए आपको इनिशिएटेड में शून्य और सर्वे में भी शून्य दिखाई दे रहा है। अगर आप गांव को एलोटेड करने के तीन दिन में सर्वे स्टार्ट नहीं करते तो आपका गांव फिर से डीअसाइन हो जाएगा। तो हमें गांव अलॉटेड करने के बाद सर्वे का काम शुरू कर देना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारी इस Digital Seva Gujarat चैनल को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.